तो जॉब कैसे मिलेगा? जो भी मैंने बताया स्किल्स, पहले आपको एक स्किल्स में आपको सीख लेना है। जैसे मान के चलता हूँ आपने कंटेंट राइटिंग सीख ली, अब आपको क्या करना है, एक पोर्टफोलियो तैयार करना। पोर्टफोलियो मतलब कुछ सैंपल्स, आपने अलग अलग टाइप के कुछ आर्टिकल्स लिखे या फिर जिसमें आपकी एक्सपर्टीज आपने बना रखी है। चाहे मान लो आप प्रोडक्ट रिव्यूज आप अच्छा लिख लेते हो, या फिर आप किसी टेक्नोलॉजी के बारे में अच्छा लिख पा रहे हो, मतलब लेटेस्ट चीज़ों के बारे में आप अच्छा लिख पा रहे हो, तो उस तरह के कुछ सैंपल्स क्रिएट कर लो, आठ दस आर्टिकल्स लिख लो, और मन करे तो एक अपना खुद का वेबसाइट बना लो, वहां पे पोस्ट कर दो। और फिर पोस्ट करने के बाद उसका एक लिंक बनाओ या फिर एक ड्राफ्ट कर लो अपने गूगल डॉक्स में। एक ड्राफ्ट करने के बाद आप नीडी पर्सन को पिच करो। अभी नीडी पर्सन कैसे मिलेंगे, ध्यान से सुनना, मुझे कैसा मिला था। अब ये मत बोलना कि आपने 2015 में आप देख रहे थे, भाई 2015 में तो मैं तो जानता भी नहीं था कि ब्लॉगर्स है भी कि नहीं है, फिर भी मेरे को मिल गया। आज तो आपको मिल जाएंगे ब्लॉगर्स, आप एक सर्च मारोगे लिंक्डइन पे आपको मिल जाएगा। लिंक्डइन से याद आया कि लिंक्डइन पे अपना सबसे पहले प्रोफाइल बनाओ, ठीक है। पहला, वहां पे नेटवर्किंग करना शुरू कर दो। नेटवर्किंग करने के भी तरीके होते हैं, नेटवर्किंग करो, बात करो, कमेंट करो, अप्रिसिएट करो, वहां से कनेक्शंस आपके बनेंगे। दूसरा, इवेंट्स में जाना शुरू कर दो। अब तो कोविड के बाद से इवेंट्स भी हो रहे हैं, इवेंट्स में जाओ, आप अपने फील्ड से रिलेटेड इवेंट्स में जाओ, वहां पे कनेक्ट करो, सामने से बात करो कि हाय भाई मैं ये करता हूं, आप क्या करते हो, ऐसे करके बात करो। लड़कियों से भी कनेक्ट हो सकते हो। इसके बाद आप सोशल मीडिया पे डीएम कर सकते हो, फेसबुक पे डीएम कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे कर सकते हो। बहुत सारे लोग देखते रहते हैं क्योंकि उन्हें भी बंदों की तलाश है। अब मैं आपको रियल एक एग्जांपल शेयर करना चाहूंगा। मैंने अभी रिसेंटली हायर किया है वीडियो एडिटर, कंटेंट राइटर्स दो, और सोशल मीडिया पे पोस्ट करने के लिए सारा मैनेज करने के लिए एक दिन पहले कि ये लिंक्डइन पे ये करना है, ट्विटर पे ये करना है, यूट्यूब के कम्युनिटी में करना है, तो उसके लिए एक मैनेजर, ठीक है, और शूट करने के लिए एक बंदा, कैमरा पर्सन। तो इतने चार लोगों को मैंने हायर किया है, जो अगर मैं एक्सपेंस की बात करूं तो टोटल एक्सपेंस मेरा एक लाख रुपए से ज्यादा जा रहा है पर महीने का। शुरू मैंने दो सौ रुपए से किया था भाई, अब एक लाख रुपए से ज्यादा खाली इन चार पांच लोगों को पे करने में जा रहा है। तो मैंने अगर हायर किया, अभी रिसेंटली मैंने किया है, तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो हायर करना चाहते हैं। अभी तो मैं सिर्फ एक फील्ड की बात कर रहा हूं, और मैं हायर किस बेसिस पे कर रहा हूं, मैं डिग्री देख के थोड़ी कर रहा हूं। मैं उनको पूछ रहा हूं आपको ये काम आता है क्या? उन्होंने भी मुझे ऐसे अप्रोच किया था कि भाई ये मैंने ये काम किया हुआ, अगर आपको पसंद आया तो अपन साथ में काम कर सकते हैं। और मैंने देखा काम मुझे पसंद आया तो फिर हम साथ में काम करने लगे। एक आपको मैं एक और स्क्रीन पे आपको दिखा दूंगा कि अगर किसी को रीच आउट करना है तो मेल कैसे लिखना है, डीएम कैसे लिखना है, वो मैं आपको स्क्रीन पे दिखा दूंगा। आप देख लो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो और ऐसे ही आप उनको लिख सकते हो, थोड़ा अपने स्टाइल में भी लिख सकते हो। आपको अगर अच्छा आता है तो आप लिख सकते हो, बट अगर रैंडम आप ईमेल मत करना, रैंडम आप डीएम मत करना, समझ रहे हो। आपको थोड़ा सा एक प्रोफेशनल तरीके से आप लिखोगे, थोड़ा अच्छे से, सहूलियत से, तो आपको कन्वर्जन के चांसेस ज्यादा है, आपको सामने से रिप्लाई आने के चांसेस ज्यादा है। और एक बात समझ लो, अगर आप चीजें शुरू कर रहे हो ना, मैं अगर हंड्रेड डॉलर के लिए बता रहा हूं तो इसका मतलब ये नहीं कि इतने पे ही रुक जाओगे। देखो यार, कोई भी धंधा छोटा या बड़ा नहीं होता है, छोटे से शुरू करो, बड़ा लेके जाओ। मैंने क्या बोला, एज ए कंटेंट राइटर मैंने शुरू किया था, फिर मैं ब्लॉगिंग पे आया, फिर मैंने बोला मुझे फेमस होना है, फिर मैंने यूट्यूब करना शुरू किया, फिर यूट्यूब करने के साथ साथ मैंने नेटवर्किंग बनाई और फिर पॉडकास्ट करने लगा।
तो इस तरीके से पूरी जर्नी रही है। और मैंने बहुत सारी चीज़ों पे काम किया, मैं फेल फेल भी हुआ हूँ बहुत बारी। अलग अलग मेरे चैनल्स थे, आपको पता होगा प्ले बटन आपको दिख रहे होंगे अलग अलग मेरे चैनल्स थे। अभी फ़िलहाल मैं यहीं पे फोकस कर रहा हूँ। तो चीज़ें ऐसे होती है मेरे।